Hi guys, तो आज मैं आपके साथ एक product का review करने जा रही हूँ उस product का नाम है Wow Skin Science conse cinnamon cinnamon cream ये जे है वो product जिसका मैं आपके साथ review करने वाली हूँ सबसे पहले मैं आपको बता दू ये गर्मियाँ चल रही है गर्मियों में हमारे लिए vitamin C कितना जादा important होता है ये आप सभी को पता ही है तो vitamin C हमारे लिए कितना ज़्यादा important होता है ये आप सभी को पता है और गल्मियों में तो बहुत ज़्यादा ही अच्छा होता है हमारी skin के लिए vitamin C हमारे लिए क्या-क्या work करता है देखिए आपकी जो अगर face पे scarves हैं फेस में कोई blemishes है या दाग धबे हैं pimples के spots है वो सब को धीरे धीरे reduce करता है बट कोई भी चीज आपको अपने face पे use करना है उसके लिए आपको patience रखना है जादू miracle miracle तो कुछ भी नहीं होता है कि आप में लगाया और चू मंतर चू हो गया मतलब जादू से कुछ हो गया ऐसा कुछ भी नहीं होता है तो कोई भी आपको product यूज करना है उसके लिए आपको patience रखना ही पड़ेगा तो जी हाँ मैं आपसे बात करने वाली हूँ इस face serum के बारे में सबसे पहले इसकी packaging की बात कर लेते हैं यह एक cardboard की packaging में आता है और यह है कांच की bottle serum आपको कांच की bottle में जादा तर मिलता है चाहे वो कोई भी brand का हो तो हम बात कर रहे हैं वाल स्किन साइन्स का यह transparent इसका जो cap है वो transparent है pump bottle है यह देखे इसकी जो bottle है वो pump bottle है आपको बस क्या करना है ऐसे pump press करना है और आपका serum actual जो product है वो आ जाएगा light एकदम yellowish इसका जो product है वो है आगे चलके मैं आपको बताऊंगी इसको किस तरह से आपको अपने face पे apply करना है तो यह तो हो गई इसकी packaging की बात और इसके उपर क्या क्या लिखा हुआ है wow skin science vitamin face serum I am 20% dermatologically tested vitamin C, witch hazel, hydrochloric acid जी हाँ, इसमें witch hazel है जो कि आपके face के लिए बहुत जादा अच्छा होता है 20% यानि कि इसमें 20% का जो vitamin C का जो क्या बोलते हैं ingredient है वो 20% है तो अकर आप vitamin C से allergic है क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपने face पे vitamin C वाली चीज़े नहीं अपलाई कर सकते हैं जैसे कि निम्बू हो गया जब आप यूज करते हैं तो आपको itching हो जाती है ताने हो जाते हैं तो अगर आप allergic है vitamin C से तो आप इसको एक बाद जरूर ट्राय कर सकते हैं यह आपको allergy ना दे आपको यूज करें तो यह आपको बहुत अच्छा फील हो तो चलिए बात करते हैं अब इसके price की इसका price है 699 का लेकिन अगर आप wow की website पे इसको check out करेंगे तो आपको ज़रूर यह कोई ना कोई अच्छे offer में मिल जाएगा तो ज़रू check out करेंगा और यह जो इसका QR code है इससे जब आपका product आ जाता है तो आप यहाँ से test कर सकते हैं try कर सकते हैं क्या आपका product original है या नहीं है मैं अब आपको बता देती हूँ इसको किस तरह से use करना है यहाँ पर साफ साफ mention है जब भी आप इसको use करिए सबसे पहले अपने face को wash कर लीजे wash करने के बाद हलका पोश लीजे पोशने के बाद इसकी कुछ drop आपको अपने हाथ पे लेनी है उसके बाद आपको अपने सुखे गीले face पे थोड़ा सा ऐसे कर, हाथ ऐसे करके dab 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 करके लगा के छोड़ देना है अगर आप दिन में use कर रहे हैं तो आप toner भी use कर सकते हैं उसके बाद आप इसकी कुछ भून लेकर के अपने face पे अपलाए कर लीजे तो बार इसमें लिखा हुआ है कि आपको दिन में दो बार इसको use करना है अगर आप और अच्छा result चाते हैं तो आप तीन बार भी इसको अपने face पे use कर सकते हैं इसका कोई भी side effect नहीं है जानते हैं कि जो wow skin science के product होते हैं वो no paraben, no silicone, no mineral oil और कोई भी added color नहीं होता है natural ingredient से बनता है तो आप बिना किसी second thought के ये product use कर सकते हैं जगर इसकी fragrance की smell की बात करें तो जब आप इसको निकालेंगे तो वो आपको हलका सा acidic smell आएगी बट वो इतनी mild है कि आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा friends I hope आपको मेरा ये review अच्छा लगा होगा इस product के बारे में अच्छा लगा है तो please वीडियो को like share करिएगा मेरे चैनल पर पहली बार आएगा तो ज़रू सबस्क्राइब कीजेगा चलिए मिलती हूँ next video के साथ लिए आप अपना ख्याल रखिए मिलती हूँ next video में बाई बाई टेक क्या